पंजाब में सियासी पावर पर बवाल थमा ही था कि अब पावर यानी बिजली के मुद्दे पर घमासान शुरू हो गया तस्वीरे पंजाब के पट्याला की है जहां बिजली विभाक के समविधा कर्मचारियों ने नौकरी पक्की करने के मांग को लेकर सड़क पर हल्ला बोल दिया कर्मचारी इपनी मांग मनवाने के लिए सीम कैप्टन अमरिंदर के घर के तरफ कूच कर रहे थे तभी पुलिस ने कर्मचारियों को आधे रास्ते पर ही रोक लिया जिसके बाद भी प्रदेशन कारियों की कोशिश जारी रही जिसके बाद पुलिस ने प्रदेशन कारियों पर जम कर लाठिये चला दो पंजाब में लंबे समय से बिजली विभाग के समविधा कर्मचारी नौकरी नियमत करने की मांग कर रही है इससे पहले पंजाब में बिजली कटोती के मुद्दे पर भी कैप्टन सरकार को वो खुद अध्यक्ष नवजोद सिंग सिद्धूने घेरा था पंजाब में अगले साल चुनाओ है बिजली और नौकरी का मुद्दा कहीं कैप्टन की सियासी पारी गुल्ला कर दे अब को रखे आगे